Hello and welcome to freelance fashion with Manju. आज हम आपके साथ एक Wrap trouser की cutting stitching शेयर करने जा रहे हैं, जो हमने एक 10 साल के बच्चे के लिए बनाई है। आपने नॉर्मली जो मार्केट में Wrap trouser देखे हैं, वो कुछ इस प्रकार से देखे होंगे, जो कि आगे और पीछे दोनों पे एक वेस्ट बैंड होता है और उसको पहनने का तरीका कुछ इस प्रकार से होता है। जो पहला फ्रंट से लेके हम बैक में एक नोट देते हैं और उसको धोती स्टाइल में बैक से लेते हुए फिर फ्रंट में एक नोट आती है, जिससे हम बो बनाकर उसको कैरी करते हैं। यह कॉमन ट्राउज़र है जो कि आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। लेकिन इस जो ट्राउज़र हम बनाने जा रहे हैं उसमें हम कुछ चेंजेस कर रहे हैं। इस ट्राउज़र के लिए मैंने दो मीटर फैब्रिक लिया है और ये मेरा रेयोन में है फैब्रिक। इसकी फाल काफ़ी अच्छी होती है और Wrap trouser इसका काफ़ी अच्छा बनता है। आप चाहें तो कॉटन या लिनन में भी ले सकते हैं। ये मेरे फ्लावर एक तरफ थे, इसलिए मैंने इसको बीच से कट करके फ्लावर का जो फेस है वो ऊपर की तरफ लिया है। अब देखिए, मैंने इसकी टोटल लेंथ 32 इंचेस ली है, जितना कि मुझे तैयार रखना है। अब 32 मैंने इसकी टोटल लेंथ इसलिए ली है क्योंकि ऊपर हमारा डेढ़ इंच बेल्ट का आएगा और उतना ही एक इंच हमारा नीचे फोल्ड हो जाएगा और stitching में चला जाएगा। इसलिए जितना आपको लेंथ टोटल तैयार रखनी है उतना ही आप ट्राउज़र को कट कर लें। और जो इसकी चौड़ाई है, हमारा हिप का दो से भाग करें और उसमें छः प्लस कर दें। ये मैं छोटे बच्चे के लिए बता रही हूँ, अगर आपको बड़े के लिए बनानी है तो उसमें कम से कम दस इंच प्लस करके लेके चलें। अब जो हमारा खुले वाला भाग हम अपने दूसरी साइड रखेंगे और बंद वाले पार्ट को अपनी तरफ कर लेंगे। बंद वाले पार्ट की तरफ हम क्रोच एरिया की कटिंग करेंगे। बच्चे के लिए मैंने दो इंच का लगाया है निशान, अगर बड़ा हो तो आप तीन इंच का लगा सकते हैं। यहाँ मैंने हिप साइज का चौथा हिस्सा और उसमें थ्री प्लस करके अपना क्रोच एरिया निकाल लिया है। ऐसे ही आप जो भी साइज बनाने जा रहे हैं उसमें हिप एरिया का चौथा हिस्सा लेके उसमें थ्री प्लस कर दें। मेरा यहाँ पर सात इंच का चौथा हिस्सा आ रहा है, इसलिए मैंने उसमें तीन प्लस करके दस इंच पर क्रोच एरिया की मार्किंग की है। अब हम क्रोच एरिया को कट कर लेंगे। ये हमने बंद हिस्से की तरफ से की है। अब हम इसके छः इंच दोनों साइड पे निशान लगा देंगे गोलाई के लिए। इसमें जो हल्की गोलाई दिखाई देती है, जो इसका रैप होने के बाद ऊपर की तरफ आती है। आप इसको हाथ से भी दे सकते हैं या फिर कोई शेपर की मदद से इसको एक गोलाई दे दें। जब आप गोलाई देते हैं तो यहाँ पर कॉर्नर बन जाते हैं, वहाँ पर भी आप हल्का सा शेप दे दें। ये हमारी गोलाई बन गई है। अब इसको हम कट कर देंगे।
अब देखिए जो हमारा ऊपर का पार्ट है उस पर हम एक प्लेट्स का निशान लगाएँगे, इसलिए हम एक सेंटर लेंगे इसका। सेंटर पर हमारी प्लीट्स आएँगी। प्लीट्स हम सिर्फ फ्रंट वाले पार्ट पर देंगे क्योंकि पीछे का हिस्सा हमने इसका कुछ अलग तरीके से बनाया है इलास्टिक के साथ, ये सिर्फ हम प्लीट्स फ्रंट वाले पार्ट में देंगे। ध्यान रखिए ये हमारी चौड़ाई कटिंग होने के बाद जो हमने क्रोच एरिया की कट किया है उसके बाद हमारी हिप साइज पूरी होनी चाहिए और प्लीट्स आने लगने के बाद फिर हमारा ये वेस्ट लाइन तैयार हो जानी चाहिए। इस मेजरमेंट के हिसाब से आप इसको अपना कैलकुलेट कर सकते हैं। अब मैंने दो इंच पर प्लेट्स का मार्किंग किया है और छः इंच की लेंथ दी है। इससे मेरी जितनी भी वेस्ट लाइन है वो निकल आएगी। प्लीट्स का निशान लगा दें। प्लीट्स निकलने के बाद ये जो भी मेजरमेंट रहेगा ये हमारी वेस्ट लाइन होगी। अब हम इसको बिछा लेते हैं। ये देखिए हमारा क्रोच एरिया कुछ इस प्रकार से कट हुआ है। अब इन दोनों हिस्सों को हम इकट्ठा कर लेंगे और इस पर एक सिलाई लगा देंगे। यह stitching में आएगा और जो इसके दोनों पार्ट हैं इनको हम फोल्ड कर लेंगे। ये तीन साइड से सिलेगा और नीचे वाला हिस्सा भी तीन साइड से सिलाई होगी। ये देखिए मैंने इस पे सिलाई लगा दी है और मैंने दोनों हिस्से इसके साइड से फोल्ड भी कर दिए हैं। इसी प्रकार से आप भी सिलाई लगा लें। और अब जो इसके नीचे वाला पार्ट है उस पर हम कट्स दे देंगे। इससे हमारा जब ये इसको हम मोड़ेंगे तो यह स्मूथली मुड़ जाएगा, नहीं तो यहाँ पर खिंचाव आएगा अगर आप कट नहीं लगाएंगे तो। ये मैंने ऊपर तक थोड़ा कट लगा दिए हैं। अब यह ईजिली stretch हो जाएगा और इसको स्प्रेड होने में मदद मिलेगी। एजेस सारे हमने फोल्ड कर लिए थे और यह कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा सीधा होने के बाद। अब देखिए हमें इसमें नॉर्मल जो हमारा Wrap trouser आता है उससे हमें क्या चेंजेस करने हैं। ये देखिए अब जो हमारा ये फ्रंट आया है ये हमारे हिप साइज का बराबर होगा और जो हम प्लेट्स लगाएंगे प्लेट्स के बाद ये हमारी वेस्ट लाइन बन जाएगी। अब हम फ्रंट और पार्ट ये दोनों हमारे रैप होकर आएंगे, इसलिए अब हम देखिए इसमें प्लीट्स किस प्रकार से देनी है। पहले हम फ्रंट वाला हिस्सा ले लेते हैं। फ्रंट वाले हिस्से पर हम अपनी छः इंच पर प्लेट्स लगा लेंगे।
इस प्रकार से निशान देते हुए प्लीट्स जितनी भी आपको लगानी है, मैं एक एक इंच दोनों साइड से कर रही हूँ, यानी कि दो इंच मैं टोटल एक तरफ़ से कर रही हूँ। उससे मेरा आराम से वेस्ट लाइन निकल आएगा। अगर आपको कम या ज़्यादा होता है तो आप यहाँ से उसको वेस्ट लाइन को एडजस्ट कर सकते हैं। ये मेरे ट्वेंटी फोर की वेस्ट लाइन है। अब देखिए दो इंच मार्क करने के बाद मेरा टोटल ट्वेल्व इंच एक साइड बचता है तो मेरा बारह इंच एक साइड है तो दोनों तरफ़ से चौबीस इंच हो जाएगी। वही हमारी वेस्ट लाइन है। यह दस साल के बच्चे के लिए बनाई है मैंने। बड़ों के लिए आप इसमें जितना ऐड करना है वो मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर लें। अब इस फ्रंट पार्ट पर हम दोनों पर प्लीट्स दे देंगे। नॉर्मल जो मार्केट में प्लाजो आता है, यानी ट्राउज़र आता है, उसमें ये प्लीट्स दोनों साइड होती हैं, फ्रंट और बैक दोनों में। उसका प्रोसेस सिर्फ़ यहीं तक होता है, उसके बाद यहाँ पर बेल्ट लग जाती है। हम इसकी बेल्ट ले लेंगे। फ्रंट की जो बेल्ट होगी हमारी, वेस्ट लाइन से हमें जितनी लंबी लेनी है बो के साथ, वो हम ले लेंगे। यानी हम इसका कम से कम तीन पार्ट करेंगे ताकि बो हमारा आसानी से बन जाए। मेरी ट्वेंटी एट का जो मैंने, आप फिफ्टी फाइव या सिक्सटी के अराउंड आप इसकी बेल्ट ले सकते हैं। ये मैंने एक पार्ट के लिए बताया है आपको, यानी सिर्फ़ फ्रंट पार्ट में इतनी इलाज बेल्ट लगेगी। बैक पार्ट में सिर्फ़ हमारी जितना हमारा टोटल वेस्ट लाइन है उतनी ही बेल्ट लगेगी, क्योंकि यहाँ पर हमारा बो बन के आना है, इसलिए हम इसको एक्स्ट्रा ले रहे हैं। चौड़ाई हमने इसकी चार इंच रखी है, एक इंच हमारी दबाव में चली जाएगी और तीन इंच हमारा बेल्ट फोल्ड के बाद डेढ़ इंच तैयार हो जाएगी। अब देखिए इसका जो बैक का पार्ट हमें किस प्रकार करना है। बैक पार्ट में हम इलास्टिक देंगे। जो मैंने जहाँ पर इलास्टिक रख कर दिखाई है, ये हमारा फ्रंट में आएगा। तो यहाँ पर आपने जो सेंटर में नोच लगाए थे, वहाँ से वहाँ तक छोड़ दीजिए। सेंटर में नोच इतने दूरी पर है जितने की हमने अपनी हमारी फ्रंट की वेस्ट लाइन आएगी, यानी 14 इंच का हम फ्रंट में छोड़ देंगे और उसके बाद इसको स्टिच करके हम इलास्टिक देंगे। अब देखिए ये हमने इसकी सिलाई लगा दी है प्लीट्स लगाने के बाद, और इस प्रकार से हमारा ये बो बन जाएगा। हमारा बैक से रैप होकर आएगा। अब जो हमें ट्राउज़र जो जिस प्रकार से बनाना है वो देखिए, इस पर भी हमने बेल्ट लगा ली है। यहाँ पर हमने कोई प्लेट्स नहीं दी हैं, तो हमने फ्रंट में जो हिस्सा रखा है वो हमारा वेस्ट लाइन का हाफ होगा, यानी कि चौदह इंच का हमने फ्रंट में छोड़ दिया है। और जो ये हमारा पीछे वाला हिस्सा है उसको हमने नोट बनाने के बजाय यहाँ पर स्टिच कर दिया है। स्टिच करने के बाद हम जहाँ पर हमने सेंटर पॉइंट लगाया था वहाँ से दूसरे सेंटर पॉइंट तक हम इलास्टिक लगा देंगे। इस प्रकार इसको पहनने में भी आसान हो जाएगा और इसको एक बच्चा भी आसानी से पहन पाएगा और आपके लिए भी यह कंफर्टेबल रहेगा। स्टाइल के साथ आपका कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, स्टाइल आपका सेम रहेगा, लेकिन इसका पहनने का तरीका थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। इसके सेंटर पॉइंट यहाँ से लेकर दूसरे सेंटर पॉइंट तक हम इस पर अपने इलास्टिक बैंड लगा लेंगे। फ्रंट हमारा बिल्कुल फ्लैट रहेगा। ये देखिए हमारा ट्राउज़र तैयार हो गया है और एक स्टिच हमने फ्रंट और बैक दोनों को इकट्ठा कर कर भी लगा दिया है। यह देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है और पहनने में भी कंफर्टेबल होगा। ये हमारे यहाँ पर एक सेंटर में हमने जो सिलाई लगाई थी उससे इसका कैरी करने में भी आसानी होगी। और अब ये फ्रंट पर होते हुए इसकी नोट बना देंगे। इस प्रकार हमारा Wrap trouser तैयार हो जाएगा। ये देखिए हमारा फ्लेयर भी काफ़ी हो गया है और अगर इस आप फ्लेयर को ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं तो जितना आपका हिप का साइज है उससे आप छः इंच या दस इंच के बजाय उससे ज़्यादा कर लें। और अपना जहाँ पर प्लेट्स हमने एक दी है उसकी जगह आप दो प्लेट्स लगा लें। हमारा जो रेगुलर Wrap trouser होता है उसमें फ्रंट और बैक दोनों में नोट होती है, लेकिन हमने बैक में यहाँ पर इलास्टिक दी है। इससे इसको कैरी करना आसान हो गया है और एक बच्चा आराम से इसको पहन सकता है। इसका फाइनल लुक हमारा कुछ इस प्रकार से आया है। स्वाति तो इस ड्रेस को पहनकर काफ़ी खुश है, उसको पसंद आया। अगर आपको भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नई डिजाइन के साथ। चैनल पर विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।